फिफ्थ प्रिंस के एक्सपेल होने के बाद इंजेंग काफ़ी बुरा फील करता है और उसे इस बात का भी बुरा लग रहा था कि उसकी वजह से ही फिफ्थ प्रिंस को एक्सपेल किया गया। अगर ये सब नहीं होता तो शायद फिफ्थ प्रिंस को कुछ करना ही नहीं पड़ता, ना ही डैड उन्हें ऐसे एक्सपेल करते। और ये सारी गलती इसी की थी, असली कल्प्रिट को नहीं ढूंढ पाया। वो चला जाता है असली कल्प्रिट को ढूँढने के लिए। फाइनली उसे कुछ सबूत हाथ लगते हैं जिनसे उन्हें पता चलता है कि वो नकली मनी के पीछे कोई और नहीं बल्कि सेकंड प्रिंस ही है, मतलब क्राउन प्रिंस। इसके बाद इंजेंग जाकर सारे सबूत अपने डैड को सबमिट करता है। यहाँ पर किंग भी इस बात को देखकर काफी ज़्यादा अपसेट होते हैं। बाहर के तो छोड़ो, उनकी फैमिली मेंबर ही उन्हें बिट्रे कर रहे हैं। इसके बाद वो काफ़ी अपसेट होते हैं बिकॉज सेकंड प्रिंस के अंदर उन्होंने अपने फ्यूचर प्लान्स को देखा था। वो चाहते थे कि सेकंड प्रिंस किंग बने और इस कंट्री को संभाले, बट शायद वो इसके लायक ही नहीं है। इसके बाद वो सेकंड प्रिंस को मिलने के लिए बुलाते हैं और इन्हें एक्सपेल कर देते हैं। वो सेकंड प्रिंस से सॉरी बोलते हैं कि वो सेकंड प्रिंस को अच्छे से सिखा नहीं पाया कि कैसे एक कंट्री को चलाया जाता है, ना कि उसे अंदर से करप्ट किया जाता है। और हम फिफ्थ प्रिंस को देखते हैं जिन्हें समझ में आ गया था कि अब वो प्रिंस तो रहे नहीं और अब उनका कोई औहदा भी नहीं है जिससे वो शुआन का ख्याल रख सकें, और शुआन तो वैसे भी एक प्रिंसेस है। इसके बाद वो शुआन के पास जाते हैं और उससे कहते हैं कि Xuan I am really sorry, पर मैं तुमसे प्यार नहीं करता। इसके बाद शुआन थोड़ी हार्ट ब्रेक हो जाती है और उसे यकीन दिलाने के लिए फिफ्थ प्रिंस एक और बात बोलते हैं कि मैं दरअसल हाउजिया को पसंद करता हूँ, अब तो उसकी शादी भी कैंसिल हो गई है, मतलब उसने डिवोर्स ले लिया है, तो मैं उससे शादी कर लूँगा और उसके बाद तुम में इंटरेस्ट तो मेरा पहले से ही नहीं था। इसके बाद इस बात पर शुआन को यकीन हो जाता है और उसे लगता है कि ये आदमी बहुत ही ज़्यादा बेकार है। इसके बाद वो ऐसे मानने वाली नहीं थी, वो दरअसल फिफ्थ प्रिंस को दो तीन थप्पड़ मारती है और उसके बाद चली जाती है और कहती है कि रहो इस जहन्नुम में, तुम्हें ये मुबारक हो, और आज के बाद मेरे आसपास भी आए ना तो तुम्हें सच में मार दूंगी। इसके बाद हम देखते हैं कि इंगुआन और ली वेई फिफ्थ प्रिंस को देखने के लिए आते हैं। यहाँ पर उन्हें पता चलता है कि शुआन जा चुकी है अपने दान स्टेट। इसके बाद वो परेशान होती हैं और कहती हैं कि फिफ्थ प्रिंस आपका दिमाग खराब है, नहीं करना चाहिए था, कम से कम हमें बताते, हम इसका सॉल्यूशन निकालते, पर ऐसे शुआन को वापस भेज दिया, आपको पता भी है आपने क्या किया है। इसके बाद फिफ्थ प्रिंस को रियलाइज होता है कि भले ही वो मेंटेन कर लेता बट अब शुआन चली गई है तो उसका वापस आना दैट्स इम्पॉसिबल। यहाँ पर उसकी सिस्टर जो कि क्वीन है वो कहती हैं कि आज के बाद अगर फिफ्थ प्रिंस हमारे स्टेट के आसपास भी दिखे तो उन्हें डायरेक्ट मार दिया जाएगा। इसके बाद शुआन कहती है कि नहीं, ऐसी ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसे इस स्टेट में आना नहीं चाहिए बिकॉज मुझे उसके साथ कभी नहीं जाना। इसके बाद फिफ्थ प्रिंस को एक मैसेज मिलता है कि शुआन की जल्दी दूसरी शादी होने वाली है बिकॉज ये शादी तो उसकी बर्बाद हो गई। इसके बाद फिफ्थ प्रिंस को बड़ा ही रिग्रेट होता है कि उन्होंने ऐसा किया क्यों, बिकॉज शुआन को उन्हें परमानेंटली नहीं छोड़ना था, बस जब तक उनकी सिचुएशन अच्छी नहीं है इकोनॉमिकल तब तक उन्होंने किया था। पर अब शुआन की शादी हो जाएगी तो उनका नंबर तो गया ना। इसके बाद उनके सारे ब्रदर उन्हें सजेस्ट करते हैं कि भाई सब छोड़ और उसे लेकर आ, अगर वो तेरे हाथ से चली गई तो वो कभी नहीं आने वाली।
इसके बाद फिर प्रिंस भागते हैं दान स्टेट की तरफ। रास्ते में वो जा रहे होते हैं तभी कुछ पोस्टर लगे हुए देखकर वहां पर रुक जाते हैं। यहाँ पर वो देखते हैं कि ये पोस्टर दरअसल उन्हीं के थे। उसके नीचे लिखा हुआ था कि ये बंदा बहुत ही बड़ा झूठा मक्कार है, अपनी वाइफ को बिट्रे किया है और उसे जाने के लिए बोल दिया। यहाँ पर दान स्टेट के लोग फिफ्थ प्रिंस को नोटिस कर लेते हैं। इसके बाद सारे के सारे फिफ्थ प्रिंस पर अटैक कर देते हैं। फिफ्थ प्रिंस सारे मार्केट में दरअसल मार खाते हुए सीधा महल के बाहर पहुंच ही जाते हैं, बट उन्हें अंदर एंट्री नहीं मिलती। इसके बाद उन्हें जो सोल्जर्स बाहर खड़े रहते हैं वो उन्हें एंट्री नहीं देते। और इसके बाद फिर प्रिंस डिसाइड करते हैं कि वो यहीं पर बैठकर तब तक वेट करेंगे जब तक शुआन उनसे खुद मिलने के लिए नहीं आएगी। यहीं पर हम हाओजिया को देखते हैं जो कि रेस्टोरेंट से अलग अपना एक नया बिजनेस स्टार्ट करती है, बिकॉज उसे होटल मैनेजमेंट के बारे में कुछ भी नहीं पता और उसे पता था कि उसका हुनर कुछ अलग ही है। यहाँ पर वो कुछ परफ्यूम्स और ब्यूटी प्रोडक्ट बेचना स्टार्ट करती है जो कि जल्दी ही बहुत ही बड़ा बिजनेस बन जाते हैं और इसके बाद वो सक्सेस भी होने लगती है। यहीं पर फांगरू उससे मिलने के लिए आती है और आज ये दोनों दोनों एज ए एनिमी नहीं बल्कि एज ए फ्रेंड मिल रहे थे। इसके बाद हाओजिया पहली बार फांगरू का नाम लेकर उसे बुलाती है और हम देखते हैं कि फांगरू ने फाइनली डिसाइड कर लिया है कि अब वो सेकंड प्रिंस से डिवोर्स लेगी। इसके बाद दोनों के दोनों जाती हैं सेकंड प्रिंस से मिलने के लिए जो कि जेल में बंद थे। यहाँ पर वो उन्हें काफ़ी खरी खोटी सुनाती हैं और इसके बाद हाओजिया सेकंड प्रिंस से कहती है मैं अपनी डॉटर को ज़रूर बताऊंगी कि उसके डैड कितने ज़्यादा बुरे इंसान थे, उसे भी पता लगना चाहिए कि इस दुनिया में ऐसे इंसान भी होते हैं। इसके बाद यहाँ पर फांगरू उससे जल्दी ही डिवोर्स के पेपर्स पे साइन करवा लेती है और वहाँ से चली जाती है और कहती है कि आई होप हम तुम्हारा चेहरा अब दोबारा ना देखें ज़िंदगी में, बिकॉज तुमने वैसे ही हम दोनों की ज़िंदगी बर्बाद जो कर दी है। इसके बाद दोनों उन्हें सुना सुना कर चली जाती हैं। आफ्टर दैट हम मिंगुआन को देखते हैं जो कि फाइनली फाइनल एशियन स्टेट से जाने का डिसाइड करते हैं, बिकॉज इंजन को की प्रॉपर पोजीशन मिल गई है, उसका ओहदा काफ़ी बढ़ गया है और डैड भी उसकी सारी बातें मानते हैं, मतलब किंग उसकी सारी बातें मानते हैं। और लीबी भी सब कुछ काम करने लगी है, वो हर चीज़ में परफेक्ट है, वो होटल मैनेजमेंट संभाल लेती है, अपना रेस्टोरेंट चला लेती है और इस पैलेस को संभालने के लिए भी वो काफ़ी परफेक्ट है। इसके बाद जब लीवी को पता चलता है तो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है बिकॉज इन दोनों का रिलेशन बिल्कुल सिस्टर्स की तरह है। और इसके बाद इंगवान कहती है हमारे गोल अलग अलग हैं, इसलिए मुझे जाना पड़ेगा एंड हम दोनों सिस्टर्स हैं तो मिलते रहेंगे यार, रोने की ज़रूरत क्या है। तभी लीवी कहती है कि हाँ मुझे पता है कि तुम बहुत स्ट्रांग हो, बहुत इंटेलिजेंट भी हो, बट मुझसे मिल लिया करो, ओके, मैं तुम्हें बहुत मिस करूंगी। इसके बाद इंगवान वहाँ से चली जाती है। इसके बाद इंजन को देखते हैं जो कि किंग से डिवोर्स की बात करता है कि शादी प्रिंसेस से हुई, सो सारे रूल्स के अकॉर्डिंग ही उनका डिवोर्स हो सकता है। पर किंग पहले तो गुस्सा होते हैं बिकॉज उनके बच्चों को पता नहीं क्या हो रहा है, कोई बिट्रे कर रहा है, कोई यहाँ पर रूल्स तोड़ रहा है और किसी को डिवोर्स लेना है बिकॉज पहले भी सेकंड प्रिंस का डिवोर्स हो चुका है। इसके बाद वो इंजन की बात मान जाते हैं और कहते हैं कि मैं तभी हाँ करूँगा जब इंगवान के पेरेंट मान जाएंगे।
इसके बाद इंगुआन अपने स्टेट पहुंचती है तो यहाँ पर उसके पेरेंट्स काफ़ी टिपिकल टाइप के रहते हैं और वो मानने से मना कर देते हैं।
लेकिन इसके बाद युआनिंग की मॉम नोटिस करती है कि युआनिंग में उसके ब्रदर से ज़्यादा पोटेंशियल है और वो एक अच्छी रूलर बन सकती है। इसके बाद वो इसके लिए डैड को परस्यू करती है। इनडायरेक्टली उन्हें युआनिंग के आइडियाज़ बताती हैं। यहाँ पर युआनिंग के डैड को ये सारे आइडियाज़ बहुत पसंद आते हैं। इसके बाद वो क्वीन से पूछते हैं कि आप तो काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट हो गई हैं। तभी क्वीन उन्हें बताती हैं कि ये सारे आइडिया दरअसल युआनिंग के हैं और आप समझने की कोशिश कीजिए, युआनिंग बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है, वो हमारी डॉटर है, अगर वो कुछ करना चाहती है तो हमें उसे रोकना नहीं चाहिए, आखिर उसका हक है। इसके बाद डैड को थोड़ा समझ में आता है कि युआन के टैलेंट को दबाना दरअसल उनकी सबसे बड़ी भूल थी। इसके बाद वो युआनिंग से बात करते हैं और उससे सॉरी भी बोलते हैं कि उन्होंने चाइल्डहुड से लेकर अब तक सिर्फ युआनिंग को इग्नोर किया जस्ट because वो गर्ल है, जबकि उन्हें पता था कि युआनिंग में जितना पोटेंशियल है उतना किसी में भी नहीं है। इसके बाद उसे अलाउ कर देते हैं कि वो जो भी करना चाहती है वो कर सकती है, उसे डिवोर्स लेना है it's okay, state के लीगल काम में हिस्सा लेना है वो भी अलाउ है। इसके बाद युआनिंग खुश हो जाती है because उसने बचपन से यही सपना देखा था कि वो इनर कोर्ट में अपनी जगह बनाए, ना कि किसी की वाइफ बनकर ज़िंदगी भर उसके पैलेस में रहे। आफ्टर that हम यहाँ पर फिफ्थ प्रिंस को देखते हैं जो कि शुआन को लेने के लिए पहुँच गए होते हैं, बट एज यूजुअल उन्हें एंट्री नहीं मिलती। इसके बाद वो बाहर ही बैठ जाते हैं, खूब सारा वेट करते हैं। पता चलता है कि शुआन की दूसरी शादी के लिए भी लड़के यहाँ पर आने वाले हैं। शुआन से शादी करने के लिए कंपटीशन होता है जिस प्रिंस भी हिस्सा ले लेते हैं और इसके बाद हम देखते हैं कि फिफ्थ प्रिंस सारे राउंड्स को जीत जाते हैं। इसके बाद भी शुआन से मिलने नहीं दिया जाता। शुआन की भी सिस्टर नहीं चाहती कि शुआन को पता चले कि फिफ्थ प्रिंस यहाँ पर है, लेकिन फिफ्थ प्रिंस अपनी डेस्टिनी के हिसाब से शुआन से मिल ही जाते हैं और उसके बाद उससे ढेर सारा सॉरी बोलते हैं और उसे एश्योर करते हैं कि वो आज के बाद ऐसी बेतुकी और बेकार की बातें नहीं करेंगे और हमेशा शुआन के साथ लॉयल रहेंगे। यहाँ पर शुआन पहले तो बहुत गुस्सा होती है because वो इतनी आसानी से थोड़ी ना मानेंगे, लेकिन जब फिर प्रिंस हार नहीं मानते तो शुआन फाइनली लौटने के लिए मानी जाती है और कहती है कि तुम्हें पता है ना कि मैं तुम्हारे साथ कहीं भी रह सकती हूँ, मुझे पेरिस की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें पता है ना कि मुझ में थोड़ा दिमाग कम है, इसीलिए तुम्हें मुझसे टॉलरेट करना पड़ेगा। शुआन कहती है कि हाँ दिमाग कम तो चलेगा, लेकिन अगर कभी मुझे बिट्रे किया ना तो तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं छोड़ूंगी, तुम्हें मारकर ही मैं वापस दान स्टेट में आ जाऊंगी। तो फिर प्रिंस कहते हैं कि शायद ऐसी नौबत नहीं आएगी। इसके बाद ये दोनों भी स्टेट लौट जाते हैं। यहाँ पर सब कुछ बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट चल रहा था। जंग के डैड इन जंग को फाइनली क्राउन प्रिंस बनाने का डिसाइड करते हैं और इसके बाद वो अनाउंस भी कर देते हैं और इन जंग से कहते हैं कि वो दरअसल अपने बर्थडे के दिन इन जंग और लीवे की ऑफिशियल शादी करवाएंगे। लीवे के पेरेंट्स को मनाने के लिए इन जंग लीवे के होम टाउन जाता है, जैसा कि उसने लीवे से वादा किया था कि उसे उसके होम टाउन ले जाएगा।
यहाँ पर लीवे की डैड इस बात के लिए बिल्कुल राजी नहीं होते कि लीवे दरअसल शिन स्टेट में ऑफिशियली शादी करेगी। इम्पॉसिबल। उन्हें पता है कि शिन स्टेट के रूल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। इसके बाद वो इंजंग को अप्रूव नहीं करते, तभी इंजंग बहुत कोशिश करता है, उनके सारे काम करता है। लीवी के डैड एक प्रिंस को मतलब इंजंग को अपने घर का नौकर बना लेते हैं, उसे बहुत सारा काम करवाते हैं, उसे दरअसल हंटिंग पे भेज देते हैं जिसमें उसे काफ़ी चोट लग जाती है। और इसके बाद तो लीवी की मॉम लीवी के डैड को काफ़ी ज़्यादा डांटती हैं और उन्हें मानना स्टार्ट कर देती हैं कि आखिर वो जंग की ज़िंदगी कैसे खतरे में डाल सकते हैं। इसके बाद लीवी के डैड समझ जाते हैं कि इंजंग लीवी को कभी भी नहीं छोड़ेगा, ट्रूली प्यार करता है। इसके बाद उसे अप्रूव कर ही देते हैं। आफ्टर that हमें इनकी शादी का दिन दिखाया जाता है। यहाँ पर लीवी के डैड और इंजंग का डिसिपल दोनों ही साथ में रो रहे होते हैं कि फाइनली वो दिन आ गया जब हमारे बच्चों को फाइनली खुशी मिलने वाली है। और इसके बाद इन दोनों की ऑफिशियल शादी हो जाती है। एट लास्ट हम इन सभी को रूफटॉप पर देखते हैं जहाँ पर ये सभी नाइट का व्यू देख रहे होते हैं। स्टूपिड के साथ क्या हुआ? दरअसल उसकी जो भी सारी वाइफ्स थी उसे छोड़ के चली गई होती हैं because वो इंडिपेंडेंट है। और स्टूपिड के साथ सिर्फ और सिर्फ उनकी ऑफिशियल वाइफ ही थी, बाकी सब उनको छोड़ के चली गई होती हैं। और स्टूपिड को अभी समझ में आ गया होता है कि वाइफ एक ही अच्छी होती है। और इसके बाद हम देखते हैं कि शिन स्टेट में बहुत सारे रूल्स दरअसल चेंज हो गए होते हैं। अब अरेंज मैरिज भी काफ़ी कम हो गई होती हैं। यहाँ पर हम इन सभी को देखते हैं जो कि एकदम इंडिपेंडेंट वुमेन थी। कई सारी वुमेन अब बिजनेस करना स्टार्ट कर देती हैं। सो इसी के साथ हमारा ये ड्रामा यहीं पे एंड हो जाता है। So thank you so much guys for watching.